Hey guys, welcome back to my channel Health Maange More. और आज हम बना रहे हैं एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पूरे चार फ्लेवर में मुंह में पानी ला देने वाली ये बहुत ही टेस्टी Kulfi की रेसिपी, जो बिना मावा और बिना मिल्क मेड के घर में रखी हुई चीज़ों से आसानी से बनाई जा सकती है। तो Kulfi बनाने के लिए सबसे पहले हम लेते हैं आधा कप दूध। ये दूध रूम टेम्परेचर पर है और इसमें हम डालेंगे one fourth cup milk powder और मिल्क पाउडर को दूध में अच्छी तरह से घोल लेते हैं। मिल्क पाउडर डालने से जो Kulfi है वो बड़ी क्रीमी सी बनती है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो इसकी जगह आप घर में रखी हुई थोड़ी सी मलाई यानी कि वन फोर्थ कप के लगभग मलाई भी डाल सकते हैं। और उसके बाद इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच या एक टेबल स्पून के लगभग कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालने से Kulfi का जो मिक्स है वो जल्दी गाढ़ा हो जाता है, Kulfi थोड़ी सॉफ्ट बनती है, ये Kulfi को जमने में भी मदद करता है। तो देखिए कॉर्नफ्लोर और जो मिल्क पाउडर है वो दूध में घुल गया है। अब हम एक कढ़ाई लेते हैं और कढ़ाई में नीचे एक टेबलस्पून पानी डाला है ताकि दूध इस पे चिपके नहीं जब हम इसे उबालें। और यहाँ मैंने लिया है दो बड़े कप फुल क्रीम मिल्क जो लगभग आधा लीटर है और ये दूध पहले से उबाला हुआ नहीं है। अब इसे चम्मच से हिलाते जाएंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। तो कढ़ाई दूध उबालने के लिए ज़्यादा अच्छी है क्योंकि इसका सरफेस एरिया ज़्यादा है तो दूध हमारा जल्दी रिड्यूस हो जाता है। तो अब हम इसमें डालेंगे, जब दूध में उबाल आ जाएगा तो वन फोर्थ कप के लगभग ब्राउन शुगर, जो हेल्दियर ऑप्शन है। अगर आप इसकी जगह नॉर्मल वाइट शुगर भी ले सकते हैं अगर आप ब्राउन शुगर नहीं है आपके पास तो। और उसके बाद इसे हिलाएंगे और गाढ़ा करेंगे। तो देखिए दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब इस स्टेज में हम इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लोर और मिल्क पाउडर का मिश्रण जो हमने दूध में घोल के रखा था। और इसको डालने के बाद आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप मिश्रण को लगातार चलाते रहें क्योंकि अब ये मिश्रण बहुत जल्दी गाढ़ा होगा तो ये चिपकने ना पाए। फ्लेम को लो मीडियम रखना है और इसको लगातार हिलाते रहना है। देखिए ये गाढ़ा हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी अब काफ़ी थिक हो गई है। और जब ये कंसिस्टेंसी आपकी आ जाती है तो गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और अभी अभी भी इसे चलाते रहेंगे क्योंकि अभी कढ़ाई गर्म है, नीचे मिश्रण जलने ना पाए, लगने ना पाए। अब इसे ठंडा कर लेते हैं और चार बाउल में मिश्रण को इक्वली हम डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं, चार बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं क्योंकि हमें चार फ्लेवर की यहाँ पर Kulfi बनानी है। तो हमने ये चार बाउल में मिश्रण को डाल दिया है और फर्स्ट बाउल में हम डालेंगे वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर और एक टेबल स्पून केसर वाला दूध। केसर की छः से आठ पंखुड़ियाँ इस दूध में अच्छी तरह से घोल ली थी और थोड़े से काजू बादाम पिस्ते के टुकड़े और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये केसर इलायची फ्लेवर की Kulfi का प्रीमिक्स हमारा बन गया है। दूसरे बाउल में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच कोको पाउडर और हाफ टी स्पून डालेंगे चॉकलेट एसेंस और इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास कोको पाउडर और ये नहीं है तो आप कोई भी चॉकलेट, कैडबरी चॉकलेट के भी टुकड़े करके इसमें डाल सकते हैं। इसमें भी थोड़े ड्राई फ्रूट डाल देंगे।
थर्ड फ्लेवर कुल्फ़ी का जो है वो है ठंडाई फ्लेवर। ये एक टीस्पून इसमें ठंडाई पाउडर डाला है और हाफ टी स्पून यहाँ मैंने लिया है गुलकंद। ये गुलकंद के फ्लेवर वाली कुल्फ़ी भी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, तो इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और अब फोर्थ फ्लेवर हमारा कुल्फ़ी का है वो है मैंगो फ्लेवर। इसके लिए मैंने यहाँ पर one fourth cup mango pulp लिया है और इसे मिक्सी में बिना पानी डाले मैंगो को ग्राइंड कर लिया था, तो ये मैंगो फ्लेवर का कुल्फ़ी का प्रीमिक्स बन गया है। तो चारों कुल्फ़ी के प्रीमिक्स बन गए हैं। अब हमें इन्हें कुल्फ़ी मोल्ड में डालना है और सेट होने के लिए रखना है। तो मैं, मैंने यहाँ पर लिया है एल्यूमिनियम का कुल्फ़ी का मोल्ड। नीचे इसमें डाल दिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स की कतरन और इसमें मैंने जो केसर इलायची वाला जो कुल्फ़ी का प्रीमिक्स था उससे इसे हम फिल कर देते हैं। अगर आपके पास ये एल्यूमिनियम के मोल्ड नहीं है तो प्लास्टिक के मोल्ड हैं तो उसमें भी आप भर सकते हैं, या तो पेपर कप जो होते हैं चाय पीने वाले छोटे कप, उनमें भी ये कुल्फ़ी आसानी से जमाई जा सकती है। नहीं तो आप छोटी कटोरी में या किसी भी बॉक्स में भी ये कुल्फ़ी आराम से बना सकते हैं। इसके बाद इसे हम कवर करेंगे एल्यूमिनियम फॉइल से ताकि इसमें हवा ना जाए और आइस फॉर्मेशन ना हो। और इसमें एक नाइफ से, चाकू से हल्का सा स्लिट कर देंगे और कुल्फ़ी की जो स्टिक है वो इसके अंदर डाल देंगे। तो कुल्फ़ी स्टिक डालने से कुल्फ़ी हमें डीमोल्ड करने में आसानी होगी और खाने में भी कुल्फ़ी आसानी होगी। ये तरह से सभी कुल्फ़ी को हम, चारों फ्लेवर की कुल्फ़ी को हमने फिल कर दिया है और फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया है आठ से दस घंटे के लिए। ओवरनाइट या दस घंटे के बाद जब कुल्फ़ी अच्छे से सेट हो गई है तो हम अब इसे डीमोल्ड करेंगे। डीमोल्ड करने के लिए या तो आप इसे पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें, जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए तो ये आराम से डीमोल्ड हो जाती है। नहीं तो आप इसे इस तरह से पानी में डिप करेंगे कुल्फ़ी के मोल्ड को ताकि ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ जाए और कुल्फ़ी हमारी डीमोल्ड हो जाए। तो ये देखा आपने घर में रखी हुई चीज़ों से कितनी आसानी से ये कुल्फ़ी हमारी बन जाती है और इसका जो टेक्सचर होता है वो बहुत ही क्रीमी, मार्केट जैसी, बल्कि मार्केट से भी बहुत अच्छी कुल्फ़ी ये बनती है। और एक बार यदि आप इस रेसिपी को बनाएंगे तो बार-बार आपको इसे बनाने का मन करेगा क्योंकि ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और बच्चों को भी ये कुल्फ़ी बहुत पसंद आती है। तो आप अपने मनपसंद के किसी भी फ्लेवर की कुल्फ़ी को बना सकते हैं। तो बहुत ही डिलीशियस माउथ वाटरिंग कुल्फ़ी बनके तैयार है, जिसे हम गार्निश करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स के साथ और गर्मियों में इनका आनंद लेंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये Kulfi की रेसिपी? वीडियो यदि आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Eat healthy, stay safe, bye bye. Thanks for watching.